जिला सिर्मौर के उपमंडल राजगड के धार पजेरा गाउं का 22 वर्षी अंचित शर्मा अरुनाचल प्रदेश में LAC पर शहीद हो गया है इसके बाद परिवार को बीती रात ही एक बेटे की शहादत की जानकारे मिली सुचना मिलते ही पूर एक शेतर में शोक की लहर दोड़ गई है शहीद अंचित शर्मा के ताया सुदेश शर्मा ने बताया कि बेटे की शहीदी की खबर से घर पर माहौल कमगीन है उन्होंने कहा कि परिवार को बीती रात ही जानकारी मिल गई थी सुबह उनकी सैने अधिकारी से फोन पर भी बात हुई उधर सैनेक बेलफियर बोर्ड सिरमौर के उपनी देशक मेजर दीपक धवन ने जवान के शहीद होने की पुष्टी की है उन्होंने बताया कि इस बारे अधिकारिक सूच ना मिल चुकी है उन्होंने कहा कि 24 नवंबर की शाम ऑपरेशन के दौरान माजा पोस्ट से जिलेमा पोस्ट की तरफ जाते समये 21 डोगरा यूनिट का जवान शहीद हुआ है शहीद का पार्थिव शरीर 27 नवंबर तक डिबरू गर पहुँचाया जाएगा इस बारे सेना के अधिकारियों से लगातार बातचीत चल रही है इसके बाद पार्थिव देह को हवाई मार्क से होते हुए दिल्ली से चंडी गर लाया जाएगा जहां से पार्थिव देह पैत्रिक गाउं पहुँचाया जाएगा हिमाचल दिस्तक वेब टीवी के लिए नाहन से चंडर ठाकुर